जय श्री राम। कैसे हैं आप? ईश्वर से यही कामना आप हमेशा खुश रहें, तंदुरुस्त रहें और बड़ों का आशीर्वाद आपको बहुत सारा मिलता रहे। आप और आपका परिवार हमेशा खुश रहे, तंदुरुस्त रहे, यही मैं ईश्वर से कामना करती हूँ। आइए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें, बेल बटन को ज़रूर दबाएँ। वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। आइए वीडियो शुरू करते हैं। 26 जनवरी 2023 को बसंत पंचमी है। कहते हैं, हमारे शास्त्रों में लिखा है, इस दिन माँ सरस्वती माँ की आराधना करने से हमारी वाणी सिद्ध हो जाती है, बुद्धि और विद्या की दातार हैं, दाती हैं ये, और ये जो भी हमारी मनोकामना होती है वो पूर्ण होती है। अगर हमारी वाणी के अंदर दोष होता है तो कहीं ना कहीं माँ सरस्वती का हमारे को आशीर्वाद नहीं है। कुछ लोगों को आपने देखा होगा कि उनकी वाणी के अंदर इतना अच्छा बोलते हैं और साथ में जो भी वो बोलते हैं वो सत्य हो जाता है, तो इसका मतलब वाणी सिद्ध है उनकी। तो उन्होंने माँ सरस्वती को साधा हुआ है, माँ सरस्वती की आराधना और अर्चना करके सच्चे मन से करके उनकी सिद्धि बोल सकते हैं या फिर उनकी कृपा उन्होंने प्राप्त करी हुई है। अगर आपके बच्चों का मन पढ़ाई की तरफ नहीं लगता है तो उस दिन क्या करना है आपने, सबसे बड़ा काम करना है इस दिन आपने उन बच्चों के हाथ से माँ सरस्वती जी की पूजा अर्चना करनी है, अभिषेक कराना है, साथ में श्वेत वस्त्र, श्वेत फूल या फिर पीले फूल माँ कुछ अर्पित कराना है। इसके साथ में मोर पंखी, मोर पंखी उनकी पहले माँ सरस्वती के आगे रख दिया, फिर उसके बाद में वही मोर पंखी बच्चों की टेबल के ऊपर आप रखिए और रोज़ाना उसी मोर पंखी से बच्चों को आशीर्वाद के तौर पे जैसे फहराते हैं वैसे आप फहराइए। इतना अमेजिंग काम करता है, और क्योंकि माँ सरस्वती की पूरी कृपा उस मोर पंखी के अंदर है और वही मोर पंखी जब आप बच्चों के सर के ऊपर घुमाते हैं तो माँ सरस्वती का आशीर्वाद उनको मिलता है। साथ में अगर आपके रिलेशन या कोई हस्बैंड वाइफ के रिलेशन ख़राब हुए हुए हैं या फिर आप, आपके घर के अंदर ही रिलेशन काफ़ी ख़राब है या स्वास्थ्य संबंधित प्रॉब्लम चल रही है, तो इस दिन बसंत पंचमी वाले दिन अर्गला स्त्रोत और कीलक स्त्रोत का आपने पाठ करना है। दुर्गा सप्तशती के अंदर है अर्गला स्त्रोत और कीलक स्त्रोत।
इस दोनों का आपने करने के बाद में शहद का भोग माँ सरस्वती जी को लगवाई, लगाइए और उस शहद को ही आपने थोड़ा सा चखना है। इस शहद के साथ में आपने एक काम और करना है। ये शहद आपके लिए अमृत बन जाएगा। इस शहद को आपने, आप चाहते हैं कि आपकी वाणी के अंदर सत्यता आए, आपकी वाणी के अंदर पावर आए, तो इस शहद, एक शहद की शीशी ले लीजिएगा। उस शहद की शीशी को आपने माँ सरस्वती जी के पास में रखना है और कीलक और अर्गला स्तोत्र का पाठ करना दुर्गा सप्तशती के अंदर है। करने के बाद में वो शहद की शीशी बेशक एक सुई बराबर ही आप अपनी जीवा के ऊपर, जिनकी वाणी के अंदर कटुता है, अगर आपके घर के अंदर कोई ऐसा इंसान है जो बहुत कड़वा बोलता है, जो दिल को दुखाता है, हल्का सा सुई बराबर शहद उसको चखाना शुरू कर दीजिए। साथ में और क्या हम कर सकते हैं, इस दिन सफ़ेद कपड़ों का आप दान करिए। साथ में बुक्स जो है, किताबें हैं, जो ज़रूरतमंद बच्चे हैं उनको ज़रूर आप कुछ ना कुछ किताबें दान करिए, पेन दान करिए। उनकी पढ़ाई का खर्चा, अगर आपके घर के अंदर कोई वर्कर है तो उनके में से किसी एक बच्चे का आप खर्चा उठाना शुरू कर दीजिएगा। आप देख करके देखिएगा, जो बच्चा आपका पढ़ाई की तरफ ध्यान नहीं देता था, धीरे धीरे जब आप उस बच्चे की पढ़ाई का खर्चा आप उठाएंगे तो आपके बच्चे के अंदर भी काफ़ी फ़र्क पड़ना शुरू हो जाएगा, क्योंकि जब आप देते हैं तभी हम ले पाते हैं। तो ये कुछ थोड़े बहुत पॉइंट्स थे, ये आप करके देखिए। बसंत पंचमी की आपको बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं, 26 जनवरी की बहुत सारी शुभकामनाएं हैं और हमेशा खुश रहिए, तंदुरुस्त रहिए, बड़ों का आशीर्वाद आपको बहुत सारा मिलता रहे। अपने आप से ज़रूर प्यार करिए और समाज के लिए ज़रूर अच्छा काम करिए। जय श्री राम।